स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे यूटूब चैनल साइंस प्लानेट में दोस्तों अगर अभी तक आपने अमारे इस चैनल को like, share और subscribe नहीं किया तो जल से जल इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेर भी करें ताकि और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हमारे ये कंटेंट पहुंच सकें और इसका लाव उठा सकें मुझे विश्वास है दोस्तों कि आपको मेरा ये वीडियो जरूर पसंद आएगा, जियां दोस्तों मैं आज आपके लिए इंजिनेरिंग ड्रॉइंग के अबजेक्टिब कोश्चन्स और इंपॉर्टन नोट्स लेकर आया हूँ, मुझे विश्वास है आप सबको इसका बे के आया हूँ, पहला सेट इस इंजिनेरिंग ड्रॉइंग का जो है ड्रॉइंग इंस्ट्रॉमेंट एंड देर यूजेस, जियां दोस्तों इंजिनेरिंग ड्रॉइंग बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है, आने वाले RRBALP के एक्जाम्स में इतना ही नहीं, बहुत से र टॉपिक, इंजिनेरिंग ड्रॉइंग, ये एक लैंग्वेज है, इंजिनियर्स का, जिसके थुरू इंजिनियर्स एक दूसरे से आसानी से कम्टिकेट कर सकते हैं, प्रॉड़क्ट के बारे में, जी हाँ, ये जो टेक्निकल ड्रॉइंग है, इसको कोई भी डेस का इंजि किया हुआ, ये सारा चीज उस ड्रॉइंग से आसानी से एक इंजिनियर्स समझ सकता है, चाहिए वो कहीं कभी हो, भारत का हो, पागिस्तान का हो, अमेरिका का हो, कनाडा का हो, कहीं कभी हो, वो इस ड्रॉइंग को देखके आराम से समझ सकता है, इसलिए इंजिनियरिंग ड लाइंगुज भी कहा जाता है अब आते हैं ड्राइंग इस्ट्रूमेंट्स में ड्राइंग करने के लिए हमको सीट के साथ साथ एक ड्राइंग बोर्ड की जरत पड़ती है जिस पर हम सीट को रखके ड्राइंग करता है तो drawing board की quality है क्या क्या होना चाहिए drawing board is made up of strips of well seasoned softwood यानि कि वह ऐसी लगड़ी जो की गर्मी हो या बरसात हो उसमें फूले नहीं या फिर पिचक न जाए क्या होता है कि मौशेर अगर पढ़ता है लगड़ी में तो फूल जाता है तो ऐसा नहों इसलिए एक बहतर क्वालिटी का लगड़ी हमको चाहिए उसमें का finishing भी अच्छा होना चाहिए और दूसरा क्या कि यह जो drawing board है उसके पीछे सेड में बैटन्स के यूज करते है वाट इस दे यूज बैटन्स तो प्रिवेंट वार्पिंग और ट्विस्टिंग यानि कि ट्वेस्टिंग और बेंडिंग डियू टू moisture of the board ठीक है वार्पिंग में कि आता है यानि कि थोड़ जागा moisture या फिर heat पढ़ जाए तो उड़ जो है bend कर जाता है तो वह bend ना हो इसके लिए हम लोग उसको support देते है buttons के जरी है जैसे घर में अगर आपका पीड़ा होता होगा जिसमें आप बैटके घर में खाना काते हैं तो वह पीड़ा के दोनों साइड में हम लकडिया कर टुकड़ा लगाता है उसको support देने के लिए उसी तरह हम इसमें भी drawing board में दो buttons का यूज करते हैं ताकि वह bend ना करें दूसरा चीज क्या है कि drawing board का जो left side है उसमें हम ebony एक group काटते हैं उस group में एक ebony नाम का लकड़ी डालते हैं जो कि बहुत hard लकड़ी होता है बहुत hard और dense लकड़ी होता है इस edge को जिस edge में हम लगाते हैं उसको working edge भी काते हैं यह ebony लकड़ी हम इसलिए लगाते हैं ताकि हम जो t square यूज करें वो t square यूज करते हैं horizontal lines draw करने के लिए drawing board में तो t square इसमें असानी से slide कर जाए इसलिए हम ebony edge का use करते हैं इस ebony edge का जो है बहुत ही अच्छा finishing भी होता है और यह किसी भी मौसम में जल्दी से खराब नहीं होता है तो इसलिए इस ebony edge का use किया जाता है shape of drawing board is rectangular shape of working edge straight होता है working edge के side में होता है left side में यानि कि आप जिस side में खड़ाओ के drawing बना रहे हैं just उसके left में working edge होता है इस क्या क्या होता है according to bureau of Indian standards b0, b1, b2, b3 यह चार designations मैंने सोखिया जो कि जरूरी है कहीं कहीं किसी बुक में आपको b0 का जगार d, d0, d1, d2, d3 भी लिखा रहाता है तो इसलिए इसको देखका confused नहीं हो जो पहला designation है b0 उसके cutting board का size होना चीए 1500 mm length, width तोना चीए 1000 mm और thickness होना चीए 25 mm इसी तरह b1, b2 और b3 का sizes होता है b0, b1 जो है usually factories में और engineers लोग use करता है b2, b3 size के जो board है वो usually colleges में और schools में use किये जाता है अब आते है drawing paper के standard size में, drawing paper या drawing seed भी का सकते हैं designation a0 उसका size है 841 mm x 1189 mm a1 का है 594 mm x 841 mm a2 का size है 420 mm x 594 mm a3 का है 297 mm x 420 mm a4 का है 210 mm x 297 mm a5 का है 147 mm x 210 mm जो बड़े size का a0 है वो usually factories वागरा में use होता है बहुत बड़े drawing बनाने होता है उनलोग को इसके लिए a1, a2 sizes के जो paper है वो हम लोग colleges वगरा में use करते हैं और a4 size के paper आप तो जानते हैं वो paper है जो jerox दुकान में आपको मिलते हैं वो a4 size के paper होते हैं drawing seat में अगर आपको कुछ erase करना हो तो उसके लिए हम use करते हैं soft rubber याद रखेगा दोस्तों hard rubber use नहीं कर सकते हैं अगर hard rubber use करेंगे तो उससे drawing seat जो थोड़ा खराब हो जाता है वो बिगड सकता है वैसे लिए हम लोग soft rubber का use करते हैं मिटाने के लिए What is used to clean dust on the seat? Soft cloth usually made of cotton या फिर duster के use करते हैं जो कि towel cloth का बना होता है जैसे होता है निकि drawing करते समय कुछ dust अगर पढ़ जाता है seat पे तो हम उसको साफ करने के लिए तो हम soft कपडा चाहिए ताकि उसमें कोई दाग न पढ़ जाए drawing seat पे What should be the color of drawing seat? Light cream buff in color यह drawing seat का color तहीं कहीं पे आपको white भी लिखा होता किसी book पे तो अगर आपको option में white दिया जाए तो white टिक कीजेगा और अगर light cream buff in color दिया तो light cream buff in color यूज कीजेगा टिक कीजेगा दोनों में से कोई एकी option मिलेगा इसलिए चिंता ना करें Quality of drawing seat It should be tough, strong, smooth and uniform in thickness यानि कि drawing seat जो है मजबूत होना चाहिए Thickness भी एक तम uniform होना चाहिए और smooth surface finish उसका होना चाहिए इतना strong होना चाहिए कि जब भी rubber से हम उसको erase करे तो उसका जो उपर का जो फाइबर है वो अलग ना हो जाए वो उखड़ना जाए उपर का फाइबर खबड़ना हो जाए आज दूसरा यह कि हम उसमें कोई भी लिखने के लिए कभी काल pen का भी यूज़ करते हैं इंक pen का भी यूज़ के जाता कुछ mark को अगरा करने के लिए तो जब हम उसका यूज़ करें तो ऐसा ना हो कि यूज़ करने पर इंक जब उस पर पढ़े तो वो फैल जाए इसलिए garlic pencil का क्वालीटी यूज़ कना चाहिए कि इंक ना हो यूज़ करना तो इसके जनकारी आपको होना सभाए जरूरी है ensuite जो यूज़ आता है उसका जो उपरी भाग होता वह लकडिका बना होता है और जो उसमें जो नीब होता है जिसको lead भी कहता है वो बना होता है clay जिसको kaolin भी कहता है kaolin नामक clay उसमें present होता है and graphite ये दो चीजों से pencil का lead बनता है pencil the hardness of a pencil depends upon the amount of clay or kaolin present in it जो pencil का hardness depend करता है वो kaolin पे hardness is directly proportional to the amount of clay or kaolin kaolin की मातरा अगर ज्यादा रहेगी pencil में तो pencil का hardness जो है lead का hardness वो ज्यादा होगा अगर kaolin की मातरा कम होगी pencil का lead में तो pencil का lead का hardness कम होगा pencil के कौन-कौन से grade यूज के जाता है drawing में hard grade, medium grade और soft grade hard grade में आपके आता है 9H, 8H, 7H, 6H, 5H और 4H medium hard grade के pencil होते हैं वो होते है 3H, 2H, H, F, HB और B आज जो soft grade के pencil होते हैं आपके 2B से लेके 7B यानि कि 2B, 3B, 4B, 5B, 6B और 7B इन pencils का हर जगा अलग-अलग यूज होता है अलग-अलग जब कोई pencil construction line के लिए यूज होता है तो कोई pencil hatching के लिए यूज होता है तो इसलिए हर तरह के pencils की जानकारी आपको होना जरूरी है hardest pencil used in engineering drawing इनजिनेरिंग ड्राइंग में जो hardest pencil used होता है वह होता है 9H और जो softest pencil used होता हुआ कौन सा होता है 7B तो ये दोनों याद रखेगा बहुत जरूरी कोईशन से इसके बाद का भी कोईशन बहुत ही जरूरी है shape of pencil usually used in engineering drawing आप ध्यान दीजेगा दोस्तों आप जो pencil use करते इंजिनेरिंग ड्राइंग में उसके उपर का shape होता है hexagonal यानि कि जो wood होता है जिसको पकड़ते है वह hexagonal shape का होता है what is used to remove the wood around the pencil lead sharpener और pen knife pencil को छिलने के लिए हम क्या use करते है sharpener का या फिर pen knife का भी use किया जाता है what is used to sharpen the pencil lead pencil का जो lead होता हूँ नीचे अला भाग जिससे हम लोग लिखते है उसको sharpen अगर करना होता है तो हम sand paper block का use करते है ताकि हमको एक smooth finishing मिले pencil के lead का यह जो figure है वो एक sand paper block का है इसी में हम pencil के lead को रगड़ रगड़ के और sharpen करते है for drawing lines of uniform thickness the pencil should be sharpened in the form of chisel edge chisel याने की shiny हिंदी में बोलते है जिसे तो chisel की तरह pencil को sand paper block में गिस गिस के हम करते है ताकि हम एक uniform thickness का line गिश सके for sketching and lettering pencil should be sharpened in the form of pointed edge अगर lettering या sketching करना हो तो pencil को किस तरह sharp करते है pointed edge के shape में drawing clips or pins drawing clips or pins are used to fix the drawing seat on the drawing board कभी-कभी adhesive tapes भी use करते है यह drawing pins है और यह drawing clips है जो figure दिगा हुआ है इसको use करके हम drawing seat को drawing board पे fix करते है ताकि drawing करते समय वो हिले नहीं हम आसानी से draw कर सके अपना figure को कभी-कभी हम directly rubber के जगा जो भी unwanted lines मेरा बन गया ब्राइंग seat में उसे मिटाने के लिए हम इस seed का use करते हैं इससे क्या होता कि मासानी से सिर्फ जो हमको line मिटाना वही मिटता है उसके आसपास का lines से कोई नुकसान नहीं पहुंचता है तो यह फाइदा है erasing shield का T square The T square is made of hard quality wood also celluloid या फिर plastic इन चीजों कभी बना होता है T square के दो parts होते हैं एक stock और दूसरा blade जो head part होता है उसे stock काते हैं और blade part को जो lengthy part है जिसमें हम horizontal lines गिशते हैं उसको blade काते है और जो side में जो part है T square के उसको working edge काते हैं उसमें dimensioning किया हो रहता है उसमें जैसे mm का जैसे scale में जैसे marking होता है ना उसी तरह working edge में T square का marking किया हो रहता है और यह जो stock और blade है वो आपस में 90 degree में एक दूसरे से connected रहता है इनको connect करने के लिए pins का use किया जाता है T square is used for drawing horizontal lines यानि कि 36 रखाए गीचने के लिए T square काम आती है It is also used as a base for set squares to draw vertical, inclined और mutually parallel lines यानि कि set square की combined मदद से हम vertical यानि कि खड़ी रखाए inclined यानि कि टेड़ी रखाए और mutually parallel lines यानि कि सामानता रखाए भी हम खीच सकते है The defective edge of the T square is rectified by planning or sand papering the defective edge अगर T square का जो edge है जिसे हम draw कर रहे हैं अगर वो खराब हो जाए यानि कि थोड़ा बहुत होता न कि मुढ गया या कहीं फूल गया अगरा कुछ हो जाता है सही से रेखा आपका घिचा नहीं रहा तो हम उसको ठीक करने के लिए sand paper का यूज करता है sand paper से हम घिस घिस के उस edge को फिर straight करता है The T square slides on which part of the drawing board ये एक बहुत important question है दोस्तों कि T square board के drawing board के किस part पे slide करता है ये मैंने पहले भी बता है कि T square slides on the working edge और ebony edge of the board The two most commonly used set squares in engineering drawing ये को था 30 और 60 degree का कौन बनावा जो रहा था वो set square दूसरा होता 45 और 45 डिगरी का जो बनावा रहा था वो set square तो ये दो मैंन set squares है जो की engineering drawing में use किया जाता है कोन बनाने के लिए Angles in multiple of 15 degree are constructed by the combined use of T square and set square अगर हमें 15 degree के multiples का angle बनाना हो जैसे 15 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree, 75 degree अगर इस type के angles अगर हमको draw करने हो तो इसके लिए हम T square and set square का combined मदद लेते हैं प्रोटेक्टर, it is used to draw or measure angles जी हाँ, प्रोटेक्टर यानि की चांद ये आपका 180 degree का भी होता है और एक पूरे circle का, यानि 360 degree का भी प्रोटेक्टर मिलता है तो इसके यूज़ करके हम कोई भी angle draw या measure कर सकते हैं Compass and divider To draw small size circles Which type of compass is used? वो compass का use किया जाता है To draw small circles अगर large size का circle यूज़ करना हो तो हम क्या करते है Compass के साथ एक और lengthening bar का attach कर दते है इसके जरी हम और भी large size का circles बना सकते है Divider का use किया To divide curved or straight lines into desired number of equal parts अगर किसी भी curve या straight line को Equal parts में divide करना है तो हम उसके लिए divider का use करते है To transfer dimensions from one part of the drawing to another part अगर कोई भी dimension हमको transfer करना है किसी drawing का From one part to another party याने कि किसी और जगा अगर same dimension का अगर हमको use है तो हम उसको divider के जरीए transfer करते है To transfer measurements from the scale to the drawing Scale से भी कभी कभी होता है कि हम map ले लेते है कि हमको इतना चाहिए तो scale से हम divider के थो map ले लेते है और उसको drawing में transfer करते है French Curves These curves are used for drawing curves which cannot be drawn with a compass It is generally used to draw small curves French Curves का काम क्या है To draw curves कभी कि ऐसा होता है कि circle में क्या होता है कि हम एक circle वालक कर बना सकते है पुरा गोलाकार वालक कर बना सकते है लेकिन हर जगा गोलाकार curve भी use नहीं होता है तो different type of curves बनाने के लिए हम लोग French Curves का use करते है लेकिन French Curves जो है वो सिर्फ small curves बना सकते है मतलब ज़्यादा bigger size का नहीं बना सकते है तो अगर बहुत बड़े size का curve अगर हमको बनाना तो उसके लिए हम लोग splines का भी use करते है अब आता है engineering drawing के एक बहुत important instrument के बारे में जानते है जो कि है drafting machine या mini drafter आज के लिए maximum use होते है colleges में या पर drawing के लिए drafting machine का use क्या है यह जो है T square, protector, scale और set square इन चारों चीज का जो काम है वो यह अकेले कर सकता है यानि कि इन चीजों को replace करके हम drafter का भी use कर सकते है इसके जरीए हम lines खीच सकते है कोई भी desired angle को map सकते है कोई भी desired angle हम draw कर सकते है horizontal line हो चाए vertical line हो inclined line हो हर तरह के line हम इसके जरीए draw कर सकते है its one end is clamped or fixed to the upper or lower edge of the drawing board इसका एक end जो है हम लोग या तो उपर का drawing board के उपर का भाग में या फिर नीचे वाले भाग में हम लोग इसको fix कर देते है और उसके बाद फिर इसको move करते हुए जहां जो drawing बनाना हो जो भी line कीचने हो या अंगल बनानो इसके जरीए हम करते है minute after से क्या होता है कि हमारा बहुत time भी बच जाता है दोस्तों ये अंत नहीं शुरुआत है अगर आपको engineering drawing के और भी वीडियोज चाहिए और भी जानकारिया चाहिए किसी और भी चीज के बारे में तो आप हमारे इस channel को subscribe करना ना भूले और हाँ दोस्तों अगर आपको बहुत पसंद आया हो या आगे और भी content चाहिए तो आप हमारे साथ जुड़े रहे और बाकी दूसरों को भी share करे ताकि वो भी हमारे इस content का लाब उठा सके धन्यवाद दोस्तों